हेलो फ्रेंड्स, मैंने पहले इस डिज़ाइन से अपना शूज़ बनाया था तो कुछ आ, मुझे लोगों ने पूछा ये किस तरह से बनाया गया है। तो मैंने देखिए इस डिज़ाइन में बनाकर दिखाया है और जो देखने में बहुत प्यारा लगता है और मैं इसे एक फंदे से बीच में नौ फंदे बनाकर फ्लावर बनाती चली जाऊंगी आगे। तो देखिए मैंने इसे इस तरह से बनाया है। मैंने इकतालीस फंदे लिए हैं, यानी कि फोर्टी वन, और मैंने इसमें पांच सिलाइयाँ सादा बना ली हैं आगे पीछे गांठें करके। और देखिए आगे मैं डिज़ाइन बनाने के लिए एक फंदे को दूसरे कलर से बनाऊंगी, फिर एक फंदा बिना बुना हुआ उतार लूँगी, फिर एक फंदा बुनूंगी, एक फंदा फिर उतार लूँगी। इसी तरह से मैं बीच का फंदा जो है उस तक पहुँचूँगी, आधे इधर करके और आधे उधर बनाकर, यानी कि मैं बीस फंदे इधर बुनूंगी, बीस उधर बुनूंगी। गिनकर मैं बीस फंदे इधर कर लूँगी, बीस इधर कर लूँगी। और जो हमारा बीच का फंदा है, मेरा जो बीच का फंदा है उसमें मैं उस डिज़ाइन को बनाना शुरू करूँगी। जैसे ये तो मैं बन, बनाने के लिए डिज़ाइन उसी फंदे के इस तरह से लूँगी, फंदे से फंदा, और इस तरह से उस फंदे को बुन लूँगी। ये मैं नौ बार करूँगी। तीन, चार, पाँच, छ, सात, देखिए मैं नौ फंदे गिनकर बनाऊंगी और फिर जैसे मैंने पीछे किया था एक फंदा इस तरह से स्लिप कर लूँगी, एक बुन लूँगी। लास्ट तक मैं इसी तरह से बुनती चली जाऊंगी सारे फंदों को। बुनाई हम बीच में बनाएंगे जिससे देखने में बहुत ही प्यारी लगे।
फिर उल्टी तरफ़ से बुनाई करने के लिए मैंने जो फंदे दूसरे कलर से बनाए हैं, उन फंदों को मैं बुनूँगी इस तरह पीछे की तरफ़ सादा ही। और ये जो स्लिप किया था, उतारा था, वो इस तरह से उतार लूँगी, फिर पीछे की तरफ़ धागा करके बुन लूँगी, फिर उतारूँगी, फिर पीछे की तरफ़ बुन लूँगी, फिर उतारूँगी। इसी तरह से मैं ये जो नौ फंदे बनाए थे मैंने एक फंदे से, वो भी बुन लूँगी एक एक करके। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। और फिर ये धागे को कर लूँगी। फिर देखिए उसी तरह से मैं आगे के फंदों को इसी तरह बुन लूँगी। देखिए हमारी सिलाई बनकर तैयार है। और जिस धागे से मैंने बॉर्डर बनाया था उसी धागे से मैं आगे सारे फंदे सादा सादा बुन लूँगी। सारे ही फंदे सादा सादा बना लूँगी एक ही कलर के। और जो नौ फंदे हमने बनाए थे एक फंदे से, उनको भी मैं बना लूँगी उसी कलर से। देखिए कितना प्यारा लग रहा है मेरा डिज़ाइन, जैसे इस सॉक्स में मैंने बनाया था। पीछे का डिज़ाइन भी मैं जो बॉर्डर बनाया था उसी कलर से ये सिलाई भी बनाती जाऊंगी। एक उल्टी एक सीधी सिलाई मैंने सादा बना ली है। फिर आगे का भी मैं उसी तरह से बनाऊंगी, एक फंदा बुनूंगी और एक उतारूंगी। ध्यान रहे कि हमारे फंदे आधे आधे रहें। जो फंदे हमने एक के नौ किए थे वो भी चार इधर चार उधर हो जाएंगे और बीच का जो फंदा है उसी पर हमारा दोबारा डिज़ाइन आगे बनता चला जाएगा। मैंने आपको सात फ्लावर बनाकर दिखाए हैं। देखिए मैं इसी के ऊपर फिर दूसरा फ्लावर भी शुरू कर दूंगी उसी तरह से। एक फंदे से इस तरह से मैं नौ बार निकालूंगी गिनकर। तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, देखिए नौ बार गिनकर मैं फंदे गिन लिए मैंने, फिर उतारा इसे, फिर बुनती चली जाऊंगी उसी तरह से। जो फंदे मैंने पहले उतारे थे हमारी बुनाई उसी पर बनती चली जाएगी, फिर हम उसी पे अपने आप से ही, क्योंकि जो चार फंदे हमने इधर उधर बढ़ते जा रहे हैं उनकी अपने आप से अलग बनता चला जाएगा। और उसी तरह से आगे की सिलाई भी बना लेंगे कि पीछे की तरफ दूसरे कलर वाला फंदा बुनकर और आगे की तरफ फंदा घुमाकर जो पहले कलर था उस पे उतार कर इस तरह से पीछे बुन लेंगे। पहले की ही तरह हम अपने बड़े हुए फंदे जो हैं नौ, उनको भी पीछे की तरफ ले जाकर ऐसे ही बुन लेंगे जैसे पहले बुना था। और हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार होता चला जाएगा। अब हमारे दो फ्लावर बन गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे जो फ्लावर हैं, मैंने इनका डिज़ाइन अभी आपको बताकर बनाकर दिखाया था, जो देखने में कितने प्यारे लग रहे हैं। मैंने सेवन कलर बनाकर दिखाए हैं। तो अगर आपको पसंद आए हों तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।